हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं आप सभी स्वस्थ होंगे और अपने अपने घर में होंगे। आज हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं Hooke's Law के बारे में पढ़ने वाले हैं। उससे पहले यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़, अ, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं हुक्स, Hooke's Law के बारे में। सबसे पहले हम जानते हैं कि Hooke's Law जो आया है ये कहाँ से आया है, किसके नाम पे पड़ा है। तो इसका जो वैज्ञानिक था उसका नाम था रॉबर्ट, रॉबर्ट हुक, रॉबर्ट हुक, उसी के नाम से ये Hooke's Law आया है। तो ये Hooke's Law में क्या करता है ये मैं आपको बताता हूँ। तो चलिए देखते हैं कि when the external force is applied on a body then at the same time stress and strain will develop in the body. कहने का मतलब है कि जब किसी बॉडी पर किसी कोई एक्सटर्नल फोर्स अप्लाई होता है तो उसी टाइम में उसी बॉडी, उस बॉडी पर स्ट्रेस और स्ट्रेन डेवलप होता है। According to this law stress is directly proportional to strain within elastic limit और अप टू प्रोपोर्शनल लिमिट। कहने का मतलब क्या हुआ, स्ट्रेस जो है वो स्ट्रेन के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। अ, मैं आपको एक एग्जांपल लेके समझाता हूँ। <clears throat> मान के चलिए कि चाय है, चाय में आप जितना चीनी डालेंगे वो उतना मिठास होगा। ज़्यादा चीनी डालेंगे तो ज़्यादा मिठास होगा, कम चीनी डालेंगे तो कम मिठास होगा। और एक एग्जांपल मान के चलिए कि ये मैं एक spring ले लेता हूँ। ये spring तो आप लोग जानते ही होंगे, spring ले लिया हूँ, प्लास्टिक, प्लास्टिक है। मान चलिए कि यहाँ से इसका यहाँ तक का डिस्टेंस हमारा ये एल है। अब इसी, इसी spring पर हम जो है एक वेट लगा देते हैं जो कि 10 न्यूटन का है। मान के चलिए कि 10 न्यूटन का हम इस पे लोड लगा दिए हैं। तो अब ये बॉडी जो है मेरा वही सेम बॉडी है, कुछ इस तरह से, इस तरह से, इस तरह से डिफॉर्म हुआ होगा। तो हमारा जो यहाँ तक तो मेरा डिस्टेंस मुझे पता था कि एल है यहाँ तक का डिस्टेंस, और वो जो 10 न्यूटन लोड लगाने से जो कन-, जो उसमें चेंज आया वो मान के चलिए कि यहाँ से यहाँ तक एक्स डिस्टेंस चेंज आया। फिर एक बॉडी है, मान के चलिए कि फिर वही सेम spring है, इस पे हम लोग 20 न्यूटन का लोड लगा दिए इसी पर, तो अब ये कुछ इस तरह से हो जाएगा, यहाँ तक हो जाएगा। पहले एक्चुअल में था इतना, जब दस न्यूटन, 10 न्यूटन का लोड लगाए तो यहाँ तक डिस्टेंस आ गया, जब हम 20 न्यूटन का अप्लाई किए तो मेरा यहाँ तक आ गया। तो कहने का मतलब क्या हुआ कि जब जब हम लोड बढ़ा रहे हैं तो उसका कुछ ना कुछ डिस्टेंस बढ़ रहा है।
तो वही है कि stress is directly proportional to strain. Load बढ़ाएंगे तो कुछ ना कुछ डिस्टेंस कवर करेगा, लोड घटाएंगे तो कुछ ना फिर वो भी घटेगा, लो, लोड बढ़ाएंगे तो ये भी बढ़ते जाएगा, लोड घटाएंगे तो ये भी घटते जाएगा। तो इसीलिए कह रहा है stress is directly proportional to strain. अब हम लोग देखते हैं मैथमेटिकली इसको जो है लिखा गया है, मैथमेटिकली क्या कहते हैं, इसका फॉर्मूला है कि stress is directly proportional to strain. यहां तक ठीक है आप लोगों को। और ये प्रोपोर्शनल का साइन जब हम लोग हटाएंगे, स्ट्रेस इज इक्वल टू, तो यहाँ पे एक कांस्टेंट आ जाता है, कांस्टेंट आ जाएगा इनटू स्ट्रेन। अब ये कांस्टेंट को हम लोग ई से लिखते हैं यहाँ पर, तो हम लोग यहाँ पर लिख रहे हैं stress upon strain equal to E. ये कांस्टेंट हो गया ई। ये ई क्या हो गया पता है आप लोगों को, ये ई हो गया मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी। और इस ई का जो वैल्यू होगा वो, अ, डिपेंड करेगा, depend upon nature of material, यानी किस टाइप का मटेरियल है उसके अनुसार ये ई का जो वैल्यू है वो चेंज होते रहेगा। और इसका जो यूनिट है वो मैं आप लोगों को बता दे रहा हूं, इसका जो यूनिट है वो है न्यूटन पर एम एम स्क्वायर। यही था हमारा पूरा ये Hooke's Law. आशा करते हैं आप लोगों को समझ में आया होगा। यदि इससे पहले के वीडियो में मैं स्ट्रेस और स्ट्रेन के बारे में बताया हूं, आप जब यदि वो वीडियो नहीं देखे हैं तो आप प्लीज जाके वो वीडियो भी देख लें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और अपने अपने घर में रहे, सुरक्षित रहे। जय हिंद।